हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों के लिए न्यू टिप्स लेके हम आ गए। ये छोटे छोटे टिप्स होते हैं जो हमारे कामों को बहुत आसान बना देते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, हमने कौन कौन से टिप्स शेयर किया है। तो चलिए देख लेते हैं पहली टिप्स कौन सी है। पहली टिप्स ये है फ्रेंड, जैसे हम लोग किचन में काम करते ही हैं तो किचन में क्या क्या रहता है, खाना बनाना। खाना बनाते हैं तो कभी कभार क्या रहता है, जल भी जाते हैं और जब जल जाते हैं तो तुरंत वहाँ पे कुछ भी नहीं रहता। अगर आपके पास अब आपके किचन में रखा हुआ है कोलगेट, उसको तुरंत निकालिए, जहाँ पे जले हो वहाँ पे लगा दीजिए तो एक भी ना जलन होगी और जो फफोले निकल आते हैं वो भी ना निकलेंगे। तो आप ये कोलगेट यानी बहुत कमाल कराता है, तो आप ये कोलगेट को रखे रहिए। अगर आप नहीं इस यानी कोलगेट को नहीं करते तब भी इसको रखे रहिए और जब भी ऐसी ज़रूरत पड़े तो आप इसको इस प्रकार से यूज कर सकते हैं। तो इसको तो मैं जब जलती हूँ तो इसको ज़रूर यूज करती हूँ, क्योंकि ये बहुत यानी काम यानी जलन भी नहीं होती है और इससे फफोले भी नहीं आते। ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स इस प्रकार सीजर से है। जो सीजर जो होती है तो हम लोग को काम करते करते क्या रहता है, इसकी धार यानी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, एक भी काम नहीं करता। आप इसको यानी अपने पैसे की बचत कर सकते हैं, इसमें धार जो है तो घर में ही ला सकते हैं। इसके लिए बहुत अच्छी टिप्स बताने वाले हैं। आपके पास इस तरीके से नेल पॉलिश होगी घर में, आप लोग लगाते ही होंगे। तो इस प्रकार से आप नेल पॉलिश ले लीजिए और अपने यानी पैसा बचा सकते हैं। तो इसमें क्या करना है, आपको इस प्रकार से रगड़ना है। तो जब आप रगड़ेंगे, हल्के हाथ से रगड़ना है और आराम से सेफ्टी से आप रगड़िएगा, जिस हाथ वाथ में न लगवाइएगा। तो इस प्रकार से आप रगड़ेंगे, जब रगड़ लेंगे तो इसमें धार आ जाएगी और आपके क्या है कि इसे के आपके पैसे की बचत होगी। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ, अगर हमारे जो सीजर वगैरह जो रहते हैं तो उसकी धार चली गई हो तो इस प्रकार से मैं अपने सीजर में और और जिसमें धार चली जाती तो मैं ऐसे ही करती हूँ। आप लोगों को ये टिप्स ज़रूर पसंद आया होगा तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स बहुत कमाल के है। अगर आप भी घर में एकदम अपने घर को एकदम खुशबूदार बनाना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत अच्छी टिप्स बताने वाले। आपको क्या करना है, इस प्रकार से आपके यहाँ अगर छोटी डिब्बी होगी, ज़्यादा बड़ी डिब्बे को नहीं लेना है, छोटे ही डिब्बा लेना है। तो हमारे यहाँ क्या है, इसमें हम वो लाए थे यानी मटका कुल्फ़ी जो होती है वो ले आए थे, तो वो रखी थी हम इसको। इतनी छोटी छोटी जो डिब्बियाँ होती हैं उनको मैं बिल्कुल भी नहीं फेंकती, उसको मैं रखे रहती हूँ और जब भी ऐसे कुछ बनाना होता है तो उसको मैं यूज कर लेती हूँ।
तो आपको क्या करना है, ये डिब्बियों को ले लेना है, इसमें आपको टेलकम पाउडर को भर देना है। इससे बहुत अच्छा टिप्स बताने हैं, आप टेलकम पाउडर पहले भर दीजिए और इसमें डाल दीजिए मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है उसको डाल दीजिए आधा चम्मच। तो इसको अच्छे से मिला दीजिए। मिलाने के बाद इसमें क्या करना है, आपको एक अच्छे फ्रेगनेंस वाला जो होता है परफ्यूम लेना है, कुछ परफ्यूम ले लीजिए, डियो ले लीजिए। इसके बाद इसमें डाल देना है। तो इसमें मैं डाल दी हूँ और डालने के बाद इसको थोड़ा सा आप क्या करिएगा कि मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद इसको फिर क्या करना है, चलिए देख लेते हैं। इसका जो कैप है, इसको कैप को लगा देते हैं, इस प्रकार से इसको लगा देंगे। अब इसको तो लगा दिए हैं, अब इसमें फ्रेगनेंस कैसी आएगी क्योंकि ये पैक हो गया, तो इसके लिए बहुत अच्छी टिप्स है कि आप कोई चीज़ नुकीली चीज़ जो होती है उसको गर्म कर लीजिए और इस प्रकार से होल कर दीजिए और इसे होल कर देंगे तो उसकी फिर फ्रेगनेंस जो है तो बाहर आने लगेगी। तो आप इस प्रकार से जितने होल हो उसने कर दीजिए और सावधानी पूर्वक से करिएगा। इसको आप गैस में गर्म कर लेंगे तो इस तरीके से इसमें होल हो जाएगा। तो कैसा लगा ये टिप्स फ्रेंड ज़रूर बताइएगा। और ये इसको आप चाहे अपने अलमारी में रख दीजिए, चाहे किचन में रख दीजिए, जहाँ वहाँ पे आपको फ्रेगनेंस की ज़रूरत हो तो वहाँ पे रख सकते हैं। तो कैसा लगा ये टिप्स ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स इस प्रकार, जैसे कि कोई सामान हम लाते हैं और रख देते हैं, नहीं ऐसे ही रख देते हैं, जैसे कन, कोई कंटेनर में रखे फिर आधा खाली हो गया तो क्या रहता है कि फिर ऐसे रख दिए तो ख़राब भी होने लगता है। तो सबसे पहले आप इसको जो पॉलीथीन में बचा हुआ तो उसको यूज कर लीजिए, नहीं उससे फिर नहीं तो इस प्रकार से आप क्लॉथ क्लिप ले लीजिए और इस प्रकार से आप इसको कर दीजिए और क्लॉथ क्लिप को लगा दीजिए। तो जो इसमें सामान रखा हुआ तो ये ख़राब नहीं होंगे और ये जो है तो आप यूज कर लेंगे। तो जल्दी यूज करिएगा तो ये ज़्यादा समय तक इसको मत रखिएगा कि ये ख़राब हो जाएँ, क्योंकि ये खुली हुई है, इसमें थोड़ा बहुत तो हवा जाती ही होगी। तो आप इसको नहीं टाइम से यूज कर लीजिए। तो कैसा लगा ये टिप्स ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स भी आपके बहुत काम आने वाली है। तो अगली टिप्स इस प्रकार, जैसे चॉपर से है, जब हम चॉपर ले आते हैं तो इसको हम लोग तो बहुत यानी सब्जी काटने में, सब्जी को चॉप करने में बहुत काम लेते हैं। तो इसके लिए बहुत अच्छी टिप्स बताने वाले हैं। तो आपको क्या करना है फ्रेंड कि अगर आपका चॉपर भी धार बिल्कुल भी नहीं है, ख़त्म हो गई है, तो आपके लिए क्या है कि इसकी धार लाने के लिए आपको बहुत अच्छा यानी टिप्स बताएंगे। तो आप वीडियो में बने रहिएगा। तो चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे हम कोई वीडियो डालें आप लोगों को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं क्या करेंगे तो इसमें धार आ जाएगी। आपको इस प्रकार से नेल पॉलिश लेना है। नेल पॉलिश को क्या करना है कि इसमें आपको ये जो इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन बनी हो उस प्रकार के यानी नीचे साइड में वो लेना है। इससे क्या होगा कि इसमें जल्दी धार हो जाएगी, आसानी से हो जाएगी। तो इसमें क्या करना है, आपको रगड़ना है उल्टे साइड से, इस प्रकार से आप इसमें रगड़ दीजिए तो ये इसमें धार जो है तो आसानी से आ जाएगा और आपका जो चॉपर है वो भी काम करने लगेगा। मैं तो ऐसे ही करती हूँ फ्रेंड के, जैसे कि अभी इसमें धार नहीं है तो सब्ज़ी भी आसानी से कटती नहीं, थोड़ा टाइम लगता है। तो इसमें इस प्रकार से कर देते धार आ जाता है और जो सब्ज़ी कट कर रहे हैं आसानी से ये कट हो जाती है। आप भी करके देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आया होगा, यानी पसंद आएगा। अगर आपके चॉपर की धार चली गई है तो आप इस प्रकार से इसमें हल्के हाथ से रब कर सकते हैं। तो कैसे लगा ये टिप्स फ्रेंड ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। इस प्रकार है जैसे कि सेंधा नमक हम लाते हैं तो सेंधा नमक आप पिसा हुआ लाते हैं तो ये पिसा हुआ ना ला के अगर आप घर में बना सकते हैं, आप इस प्रकार से डली वाला ले लीजिए। डली वाला क्या है फ्रेंड का आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा किराना स्टोर में, तो वहाँ से ले लीजिए। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, घर में ही इसको पीस लेती हूँ। बहुत आसान तरीका है इसको पीसने के लिए कि घर में इसको हम कैसे बनाएँ कि आसानी से यानी इसको पीस लेंगे। तो आप जब भी लाइए तो इसको निकाल के नि, निकाल लीजिए जिसमें पैक हो, तो फिर इसको थोड़ा सा टिश्यू पेपर ले लीजिए, इसको अच्छे से साफ़ कर दीजिए। और ये एक खल ले लीजिए, आपके पास खल हो गई इस प्रकार छोटा सा, आसानी से इसमें कुट जाएगा, दरदरा कुट जाता है। फिर उसको आपको क्या करना है कि एक आपको जार लेना है, जार में इसको भर दीजिए और पीस लीजिए और तो ये आपका जो नमक है तो तैयार हो जाता है। घर में एकदम फ्रेश नमक जो है तो तैयार हो जाता है। तो इस प्रकार आप घर में भी नमक यानी सीधा नमक तैयार कर सकते हैं, बना सकते हैं, पीस सकते हैं। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ, आप लोग भी करके देखिएगा, बहुत अच्छा बनता है। और घर का रहता है तो थोड़ा सा अलग ही रहता है, तो आप घर में भी पी सकते हैं। तो ये आप लोग को कैसी लगी ये टिप्स ज़रूर बताइएगा। और इसको आप किसी ये फिर पीसने के बाद किसी एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए और जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो इसको यूज कर सकते हैं। तो आप लोगों की ये टिप्स ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगली टिप्स में फिर मिलते हैं कोई अच्छी सी टिप्स लेके। अगर आपको भी कोई टिप्स देखना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।